हेलो फ्रेंड, मैं आपका स्वागत करता हूं मेरा यूट्यूब चैनल DKD creation पर। फ्रेंड, आज के वीडियो में हम बात करेंगे मानवाधिकार के ऊपर, जहां पर मैं आपको मुख्यतः 30 पॉइंट से आपको आलोकित करने की कोशिश करूंगा कि मानवाधिकार क्या होता है, ताकि आपको मानवाधिकार को लेकर और कोई भी शंका ना रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सामान्य जीवन यापन के लिए प्रत्येक मनुष्य के अपने परिवार, कार्य, सरकार और समाज पर कुछ अधिकार होते हैं जो आपसी समझ और नियमों द्वारा निर्धारित होते हैं। इसी के अंतर्गत संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 10 दिसंबर 1948 को सार्वभौमिक मानवाधिकार घोषणा पत्र को आधिकारिक मान्यता दी गई, जिसमें भारतीय संविधान द्वारा प्रत्येक मनुष्य को कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं। अतः प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। मानवाधिकार से तात्पर्य उन सभी अधिकारों से हैं जो व्यक्ति के जीवन, स्वतंत्रता, समानता एवं प्रतिष्ठा से जुड़े हुए हैं। ये सभी अधिकार भारतीय संविधान के भाग 3 में मूलभूत अधिकारों के नाम से वर्णित किए गए हैं और न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय है, जिसकी भारतीय संविधान न केवल गारंटी देता है बल्कि इसकी उल्लंघन करने वालों को अदालत सजा भी देती है। वैसे तो भारत में 28 सितंबर 1993 से मानवाधिकार कानून अमल में लाया गया था और 12 अक्टूबर 1993 में राष्ट्रीय manav Adhikar आयोग का गठन किया गया था, लेकिन संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 10 दिसंबर 1948 को घोषणा पत्र का मान्यता दिए जाने पर 10 दिसंबर का दिन मानवाधिकार दिवस के लिए निश्चित किया गया। मानवाधिकार के 30 अनुच्छेदों द्वारा सरलता से समझा जा सकता है और उसका प्रत्येक व्यक्ति को इसकी जानकारी और समझ अवश्य होनी चाहिए। तो पहला पॉइंट यहाँ पर लिखा गया है कि सब लोग गरिमा और अधिकारों के मामले में स्वतंत्रता, स्वतंत्र और बराबर हैं, अर्थात सभी मनुष्यों को गौरव और अधिकारों के मामले में जन्मजात स्वतंत्रता और समानता प्राप्त है। उन्हें बुद्धि और अंतरात्मा की देन प्राप्त है और परस्पर उन्हें भाईचारे के भाव से बर्ताव करना चाहिए। दूसरा पॉइंट, प्रत्येक व्यक्ति को बिना किसी भेदभाव के सभी प्रकार के अधिकार और स्वतंत्रता दी गई है। नस्ल, रंग, लिंग, भाषा, धर्म, राजनीतिक या अन्य विचार, राष्ट्रीयता और या सामाजिक उत्पत्ति, संपत्ति, जन्म आदि जैसे बातों पर कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता। चाहे कोई देश या प्रदेश स्वतंत्रता हो या संरक्षित हो या स्वशासन रहती हो ये या परिमित प्रभुसत्ता वाले हो, उस देशों या प्रदेशों की राजनीतिक क्षेत्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्थिति के आधार पर वहाँ के निवासियों के प्रति कोई फर्क नहीं रखा जाएगा। तीसरा पॉइंट, प्रत्येक व्यक्ति के जीवन, आज़ादी और सुरक्षा का अधिकार है। चौथा पॉइंट, गुलामी या दासता से आज़ादी का अधिकार, अर्थात किसी भी व्यक्ति को गुलामी या दासता की हालत में नहीं रखा जा सकता। गुलामी प्रथा और व्यवहार पूरी तरह से निषेध होगा।
पांचवा पॉइंट है यातना, प्रताड़ना या क्रूरता से आज़ादी का अधिकार, अर्थात किसी को भी शारीरिक यातना नहीं दी जा सकती और ना किसी के प्रति किसी के भी प्रति निर्दय, अमानवीय या अपमानजनक किया जा सकता। छठा पॉइंट, कानून के सामने समानता का अधिकार, अर्थात हर किसी को हर जगह कानून की निगाह में व्यक्ति के रूप में स्वीकृत प्राप्ति का अधिकार है। सातवां पॉइंट है कानून के सामने सभी को समान संरक्षण का अधिकार, अर्थात कानून की निगाह में सभी समान है और सभी बिना भेदभाव के समान कानूनी सुरक्षा के अधिकारी हैं। आठवां पॉइंट है अपने बचाव में इंसाफ के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाना का अधिकार, अर्थात सभी को संविधान या कानून द्वारा प्राप्त बुनियादी अधिकारों पर किसी के द्वारा अतिक्रमण किए जाने पर समुचित राष्ट्रीय अदालतों की सहायता पाने का अधिकार है। नौवीं पॉइंट है मनमाने ढंग से की गई गिरफ्तारी, हिरासत में रखने या निर्वासन से आज़ादी का अधिकार, अर्थात किसी को भी मनमाने ढंग से गिरफ्तार, नज़रबंद या देश निष्कासित नहीं किया जा सकता। दसवां पॉइंट है किसी स्वतंत्रता अदालत के जरिए निष्पक्ष सार्वजनिक सुनवाई का अधिकार, अर्थात सभी को समान रूप से ये अधिकार है कि उनके अधिकारों और कर्तव्यों के मामले में और फौजदारी के किसी मामले में उनकी सुनवाई अदालत द्वारा न्यायोचित और सार्वजनिक रूप से निष्पक्ष एवं निष्पक्ष हो। जब तक अदालत, जो कि ग्यारह नंबर पॉइंट है, जब तक अदालत दोषी करार नहीं दे देती उस वक्त तक निर्दोष होने का अधिकार, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति जिस पर दंडनीय अपराध का आरोप किया गया हो तब तक निरप-, निरपराध माना जाएगा जब तक उसे ऐसी खुली अदालत, अदालत में कानून के अनुसार अपराधी ना सिद्ध कर दिया जाए जहां उसे अपनी सफाई की, की सभी आवश्यक, आवश्यक सुविधाएं प्राप्त हो। ट्वेल्व नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि घर परिवार और पत्राचार में निजता का अधिकार, अर्थात किसी व्यक्ति की एकांतता, परिवार, घर या पत्र व्यवहार के प्रति कोई मान, आ, मनमाना हस्तक्षेप ना किया जाए, ना ही किसी के सम्मान और ख्याति पर कोई आक्षेप हो। ऐसे हस्तक्षेप या आक्षेप के विरोध प्रत्येक को कानूनी रक्षा का अधिकार प्राप्त है। तेरह नंबर पॉइंट में बोला गया है कि अपने देश में भ्रमण और किसी दूसरे देश में आने जाने का अधिकार, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को प्रत्येक देश के सीमाओं के अंदर स्वतंत्र पूर्वक आने जाने और बस बसने एवं अपने या पराये किसी भी देश को छोड़ने और अपने देश वापस आने का अधिकार है। फोर्टीन नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि किसी दूसरे देश में राजनीतिक शरण मांगने का अधिकार अर्थात किसी व्यक्ति के सताए जाने पर उसे दूसरे देशों में शरण लेने और रहने का अधिकार है, परंतु इस अधिकार का लाभ ऐसे मामले में नहीं मिलेगा जो वास्तव में गैर राजनीतिक अपराधों से संबंधित हैं या संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्य और सिद्धांतों के विरुद्ध हैं। फिफ्टीन नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि राष्ट्रीयता या राष्ट्रीयता का अधिकार अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को राष्ट्र विशेष की नागरिकता का अधिकार है। किसी को भी मनमाने ढंग से अपने राष्ट्र की नागरिकता से वंचित न, नहीं किया जा सकता। नागरिकता का परिवर्तन करने से मना नहीं किया जा सकता। सिक्सटी नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि शादी करने और परिवार बढ़ाने का अधिकार और शादी के बाद पुरुष और महिला का समानता का अधिकार अर्थात बालिग स्त्री पुरुषों को बिना किसी जाति, राष्ट्रीयता या धर्म की रुकावटों के आपस में विवाह करने और परिवार स्थापना करने का अधिकार है। उन्हें विवाह के विषय में, वैवाहिक जीवन में तथा विवाह विच्छेद के बारे में समान अधिकार हैं। सत्रह नंबर पॉइंट में बताया गया है कि संपत्ति का अधिकार अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को अकेले और दूसरे के साथ मिलकर संपत्ति रखने का अधिकार है एवं किसी को भी मनमाने ढंग से अपनी संपत्ति से वंचित नहीं किया जा सकता। अठारह नंबर पॉइंट है विचार, विवेक और किसी भी धर्म को अपनाने की स्वतंत्रता का अधिकार अर्थात प्रत्येक व्यक्ति के विचार, अंतरात्मा और धर्म की आज़ादी का अधिकार है। अपना धर्म या विश्वास बदलने और अकेले या दूसरे के साथ मिलकर तथा सार्वजनिक रूप में अथवा निजी तौर पर अपने धर्म या विश्वास को शिक्षा, क्रिया, उपासना तथा व्यवहार के द्वारा प्रकट करने की स्वतंत्रता है। नाइनटीन नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि विचारों की अभिव्यक्ति और जानकारी हासिल करने का अधिकार अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को विचार और उसकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है। इसके बिना हस्तक्षेप, राय रखना और किसी भी माध्यम के जरिए से तथा सीमाओं की परवाह न करके कृषि किसी की सूचना और धारणा का अन्वेषण, ग्रहण ग्रहण तथा प्रदान इसमें सम्मिलित है सम्मिलित है। बीस नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि संगठन बनाने और सभा करने का अधिकार अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को शांतिपूर्ण सभा करना या समिति बनाने का स्वतंत्रता का अधिकार है। किसी को भी किसी स्वतंत्र संस्था का सदस्य बनने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। ट्वेंटी वन नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि सरकार बनाने की गतिविधियों में हिस्सा लेने और सरकार चुनने का अधिकार अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को अपने देश के शासन में प्रत्यक्ष रूप से या स्वतंत्रता रूप से चुन गए प्रतिनिधि के जरिए हिस्सा लेने, सरकारी नौकरियों के प्राप्त करने का समान अधिकार है। ट्वेंटी नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि सामाजिक सुरक्षा का अधिकार और आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों की प्रति का अधिकार अर्थात समाज के एक सदस्य के रूप में प्रत्येक व्यक्ति को सामाजिक सुरक्षा का अधिकार है और प्रत्येक व्यक्ति को अपने व्यक्तित्व के उस स्वतंत्रता, विकास तथा गौरव के लिए जो राष्ट्रीय प्रयत्न या अंतर्राष्ट्रीय सहयोग तथा प्रत्येक राज्य के संगठन एवं साधनों के अनुकूल हो।
अनिवार्यतः अवश्य आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों की प्राप्ति का हक है। 23 नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि काम करने का अधिकार, समान काम पर समान भुगतान का अधिकार और ट्रेड यूनियन में शामिल होने और बनाने का अधिकार, अर्थात इच्छा अनुसार रोजगार के चुनाव, काम की उचित और सार्वजनिक सुविधाजनक परिस्थितियों के प्राप्त करने, समान कार्य के लिए बिना किसी भेदभाव के समाज मजदूरी पाने एवं श्रमजीवी संघ बनाने और उनमें भाग लेने का अधिकार है। ट्वेंटी नंबर पॉइंट में बताया गया है कि काम करने की मुनासिब अवधि और सार्वजनिक छुट्टियों का अधिकार, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को विश्राम और अवकाश का अधिकार है। इसके अंतर्गत काम के घंटों की उचित हदबंदी हदबंदी और समय समय पर मजदूरी सहायती छुट्टी शामिल सम्मिलित है। Twenty number twenty five number point में लिखा गया है कि भोजन, आवास, कपड़े, चिकित्सीय देखभाल और सामाजिक सुरक्षा सहित अच्छे जीवन स्तर के साथ स्वयं और परिवार के जीने का अधिकार। ट्वेंटी सिक्स नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि शिक्षा का अधिकार, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षा का अधिकार है, जिसमें प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य है एवं निःशुल्क होगा व होगी। शिक्षा द्वारा राष्ट्रीय जातियों अथवा धार्मिक समूहों के बीच आपसी सद्भावना, सहिष्णुता और मैत्री का विकास होगा और शांति बनाए रखने के लिए संयुक्त राष्ट्रों के प्रयत्नों को आगे बढ़ाया जाएगा। ट्वेंटी सेवन नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि सांस्कृतिक कार्यक्रमों में शामिल होने और बौद्धिक संपदा के संरक्षण का अधिकार, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति का स्वतंत्रता पूर्वक समाज के सांस्कृतिक जीवन में हिस्सा लेने, कलाओं का आनंद लेने तथा वैज्ञानिक उन्नति और उसकी सुविधाओं में भाग लेने का अधिकार है। इसके अलावा प्रत्येक व्यक्ति को किसी भी ऐसी वैज्ञानिक साहित्यिक या कलात्मक कृति से उत्पन्न नैतिक और आर्थिक हितों की रक्षा का अधिकार है जिसका रचयिता वो स्वयं है। अट्ठाईस नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति को ऐसी सामाजिक और अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की प्राप्ति का अधिकार है जिसमें उस घोषणा में उल्लिखित अधिकारों और स्वतंत्रताओं का पूर्णतः प्राप्त किया जा सकता किया जा सके। Twenty number twenty nine number point में लिखा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति का उसी समाज प्रति कर्तव्य है जिसमें रहकर उसने व्यक्तित्व का स्वतंत्रता और पूर्ण विकास संभव हो। अपने अधिकारों और स्वतंत्रताओं का उपयोग करते हुए प्रत्येक व्यक्ति कानून द्वारा निश्चित की गई सीमाओं द्वारा बंद होगा, जिनका एकमात्र उद्देश्य दूसरे के अधिकारों और स्वतंत्रताओं के लिए आदर और समुचित स्वीकृति की प्राप्ति है। इन अधिकारों और स्वतंत्रताओं का उपयोग किसी प्रकार से भी संयुक्त राष्ट्र के सिद्धांतों और उद्देश्यों के विरुद्ध नहीं किया जाएगा।
तीसरा पॉइंट है, थर्टी नंबर पॉइंट है, इस घोषणा पत्र में शामिल किसी भी बात की ऐसी व्याख्या ना हो जिससे ये अभ्यास मिले कि कोई राष्ट्र, व्यक्ति का गुट किसी ऐसी गतिविधि में शामिल हो सकता है जिससे किसी की स्वतंत्रता या अधिकार का हनन हो। तो जनरली ये था फ्रेंड हमारा तीस पॉइंट, जहां पर तीस पॉइंट को मैंने ब्रीफली आपको बता दिया कि इस तीस पॉइंट के आधार पर एक व्यक्ति को मानव अधिकार का चयन करना चाहिए ताकि उसको हर तरह से पूरे विश्व भर से उसको सुरक्षा प्रदान कर पाए और उसके जो डिग्निटी को कोई भी हैम्पर ना कर पाए।